Hello students, next हम देखेंगे एग्जाम्पल नंबर 7 क्या कह रहा है। देखो यहां पर क्या कंडीशन गिवन है आपको, A and B together can build a wall in 30 days. Okay, एक और कंडीशन दी है इसमें, A is twice as good as good a workman as B. Okay देखो A is twice as good a workman as B, यहां तक समझ में आ गया, ठीक है सर। ए जो है twice as good a workman as B, इसका मतलब क्या हुआ, it means, इसका मतलब ये हो गया एज वन डे वर्क जो है, एज वन डे वर्क जो है वो एक्चुअल में बीज टू डे ऑफ वर्क के इक्वल है। समझ में आया कुछ, यहां तक क्लियर होगी सारी बात, ठीक है सर। एस का जो वन डे वर्क है वो एक्चुअल में बीस के टू डे वर्क के इक्वल है, ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब आप मुझे बताओ, मैं आपसे पूछ रहा हूं भाई, ए का जो वन डे का काम है वो बी के टू डे के बराबर है, इसका मतलब ए का जो काम है वो बी से आधा है, ए का जो काम है वो बी से आधा है। अगर मैं आपसे पूछूं बीज वन डे वर्क पूछूं मैं आपसे, बी के मैं क्या पूछ रहा हूं मैं, बीज वन डे वर्क पूछूं मैं आपसे, तो आप क्या कहोगे सर, हम ये कहेंगे बी का जो वन डे है ना वो एक्चुअल में A's half day of work के इक्वल है। किसके इक्वल है, बी का जो काम है वो ए के आधे काम के इक्वल है। ऐसे तो हुआ, ए का जो काम है वो बी से आधा है, इसका मतलब बी का काम 2 है तो ए का काम आधा है, और बी का काम 1 है तो ए का काम हाफ है उसके बराबर, सिंपल। ठीक है भाई, आगे देखो, बी बोल रहा है A and B together can build a wall in 30 days. तो अब मैं आपसे क्या बोल रहा हूं, अगर वो दोनों मिलके A and B together can build a wall in, वो 30 डेज में मिलके वो वॉल बनाते हैं। तो मैं आपसे क्या कह रहा हूं कि अगर मैं आपसे पूछूं कि A's one day work plus B's one day work कितना हुआ, दोनों को मिला के वन बाय थर्टी वर्क। क्या किया मैंने, ए और बी का दोनों का मिला के जो, अ, कंप्लीट कर रहे हैं वो 30 डेज में कर रहे हैं। अगर हम पूछूं कि दोनों का एक दिन का काम कितना हुआ, दोनों का एक दिन का काम कितना हुआ, तो वन बाय थर्टी हुआ दोनों का। अब आप देखो ऊपर वाली वैल्यू यूज करो, ए का वन डे का काम कितने इक्वल है, देखो 20 के, या तो आप ए की जगह बी वाली वैल्यू लिख दो, समझ रहे हो क्या कह रहा हूं, या बी की जगह ए वाली वैल्यू लिख दो, फिर दोनों को ऐड कर देना। अगर मैं ए के वन डे का काम लिखूं यहाँ पे, मान लो ऐसा, in how many days will A alone, अच्छा ए पूछ रहा है आपसे, तो ए अगर पूछ रहा है तो ए को गायब मत करो, ए को यहीं रहने दो, वो बाद में आपको रिप्लेस करना पड़ेगा, इसलिए बोल रहा हूँ ना, समझ रहे हो। तो मैं ए की वैल्यू ना लिख के मैं बी वाली की वैल्यू लिख देता हूँ, ए को तो मैं ऐसे लिख देता हूँ, A is वन डे वर्क मैंने एज it is छोड़ दिया, मैंने बी को चेंज कर, कर लिया। बी का वन डे का वर्क कितना है, A's half day of work के इक्वल है। ठीक है सर, इन दोनों को ऐड कर दें अपन। A's one day work one, A's one half, A's half day work half, half और वन को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एक्चुअल में ये three by two A's one day work हो जाएगा वन बाय थर्टी। समझ में आया? अगर मैं इसको क्रिस क्रॉस करूं तो ए का मेरे पास वन डे का काम निकल जाएगा। हाँ सर निकल तो जाएगा ये। कैसे कह रहा हूँ समझ में आ रहा है कुछ? देखो ये वाला जो पॉइंट है ये वाला तो समझ में आ गया होगा, three by two A's one day work. अब इसको क्रिस क्रॉस कर दूंगा तो ए का ओनली वन डे का वर्क में निकल जाएगा मेरे पास कितना, जो भी निकलेगा। अब वो जो काम निकलेगा अगर आपको टोटल वर्क निकालना हो डेज में तो उसको क्या कर देंगे, रेसिप्रोकल। क्लियर है यहाँ तक? यहाँ तक पॉज करके एक बार कॉपी कर लो, फिर अपन चलते हैं नेक्स्ट वाली स्लाइड पर। तो आ गए अपन नेक्स्ट स्लाइड पे। तो देखो यहाँ क्या लिख रहा हूं मैं, यहाँ पे three by two A's one day जो वर्क है वो किसके इक्वल है, वन बाय थर्टी के इक्वल है। एक सेकेंड, वन बाय थर्टी, हाँ। अगर इसको मैं इधर क्रिस क्रॉस कर दूंगा तो only A's one day work निकलेगा जो कि one by thirty into two divide by three, forty five. A का एक दिन का काम वन बाय फोर्टी फाइव है, और मैं आपसे क्या पूछ रहा हूं, ए का टोटल टाइम कितना लगेगा, A alone finish the work. अगर एक दिन ए का एक दिन का काम वन बाय फोर्टी फाइव है तो ए का टोटल काम कितने दिन में खत्म हो जाएगा, फोर्टी फाइव में, रेसिप्रोकल वाली ट्रिक है ना। तो hence A alone finish the work in forty five days. बताओ समझ में आया क्या? हाँ सर आ गया। ओके, ये हुआ कंप्लीट आपका एग्जाम्पल नंबर सेवन।